हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है अभीशेक और आज आपसे मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं कि किस तरीके साथ अपने रेड़ी नोट 4 में MIUI 9 को अपडेट कर सकते हैं वो भी Android 7.0 Nukat के साथ तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरीके साथ अब यह कर सकते हैं तो जो भी आपको रॉम वगयरा सारे डाउनौड करनी होंगी वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जागा वीडियो के तो वहां से आप डाउनौड कर लेना और उसके बाद इस प्रॉस अपने फोन में जाना है या फिर कोई भी आपका दूसरा फोन है उसको स्रेट करना जिस भी फोन में अपडेट करना चाहते हो तो बेसिकली आप विजिदार के खंटेश सब्सक्राइब तो नहीं को स्वादि अपने अपने फोन की सैट्ञ्स में जाना है थेटहर नहीं जाना है उसके बाद आपको यहाँ पर उपर राइट साइड में त्री डॉट्स मिलेंगी सिंपली आपको उस पर क्लिक करना है और चूज अपडेटर पैकेज पर क्लिक करने के बाद आपको वो रॉम डाउनलोड सेलेट करनी है जो हमने डाउनलोड की थी तो बेसिकली जस्ट उसको सिलाइट करना है और उसके बाद यहाँ पर वेरिफिकेशन स्टार्ट हो जाईगी गेटिंग इन्फरमेशन जैसे कि आप देख सकते हैं और उसके बाद आपका फोन MIUI 9 में अपडेट हो जाएगा तो इस तरीके से आप अपने किसी भी शाओमी फोन को MIUI 9 में अपडेट कर सकते हैं अगर आपके लिए वह अपडेट अवेलेवल होगा शाओमी के रेडमी नोट 4 में यह अपडेट अवेलेवल था तो मैंने आपको बता है कि इस तरीके से आप यह अपडेट कर सकते हैं अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना शेर क को बता है